Welcome back guys, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। मेरे सामने बहुत सारा डायमंड ब्लॉक है, तो मेरे दिमाग में खतरनाक सा आइडिया आया है, क्यों ना हम लोग यहाँ से सारा डायमंड ब्लॉक की माइनिंग करके अपने घर लेकर चले और अपने घर को अपडेट कर सकते हैं, अपग्रेड भी कर सकते हैं। मैं फटाफट से माइनिंग करता हूँ, लेकिन ये कि यहाँ पे गोलम आ चुका है, ये मुझे मना कर रहा है, इसने मुझे हिट कर दिया और इतनी ज़ोर से हिट किया, मैं बहुत ही ज़्यादा दूर आ चुका हूँ, लेकिन मुझे कुछ तो करना पड़ेगा। इस गोलम को मुझे किल करके और ये सारा डायमंड लेना है, लेकिन कैसे मुझे समझ में नहीं आ रहा है। हम इसे गोलम को नहीं हरा सकते क्योंकि यह गोलम बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है। इसे हराने के लिए मुझे किसी गोलम का मदद लेना होगा और इसके लिए मुझे कुछ तो सोचना पड़ेगा। तो हम लोग फ़िलहाल के लिए यहाँ से चलते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ वापस ज़रूर आएंगे। अभी हम लोग गोलम का इंतज़ाम करेंगे क्योंकि गोलम है, इसे हरा पाएगा। ओके, मेरे सामने एक स्ट्रक्चर दिखा है जो कि गोलम जैसा दिख रहा है, तो वहीं पर चलते हैं, क्या पता वहाँ पर मुझे मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाए। तो यहीं पर चलते फटाफट से आ चुके हैं यहाँ पर। ऑल राइट, यहाँ पे चार अलग अलग तरह का गोलम है, लेकिन ये मुझे फ्री में नहीं देगा। हर गोलम का ये मुझसे प्राइस लेगा और यहाँ पर अलग अलग प्राइस है। सबसे महंगा है टेन थाउजेंड डॉलर्स का और सबसे कम है वन डॉलर का। तो मेरे पास में फ़िलहाल वन डॉलर है, तो हम लोग एक काम करते हैं, वन डॉलर वाला गोलम खरीद लेते हैं। मैं इसे दे देता हूँ कैश फटाफट से। मैंने इसे वन डॉलर दे दिया। अब हम लोग लीवर को प्रेस करके इस गोलम को एक्टिवेट कर देते हैं और ये हमारे साथ चल सके ताकि उस गोलम से फाइट कर सके। ऑल राइट गाइस, वन डॉलर का गोलम तैयार है। अब हम लोग इसे लेकर वहीं जाएंगे जहां पर वो गोलम है जिसने मुझे हिट किया था, जिसके पास बहुत सारा डायमंड का ब्लॉक है, वहीं पर लेकर चलते हैं क्योंकि यह उससे फाइट करने वाला है। ऑल राइट गाइस, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं और मैंने इसे बता दिया है कि इस गोलम से फाइट करना है और ये भी तैयार हो चुका है उससे फाइट करने के लिए। तो देखते हैं क्या सीन होता है। ये क्या, हमारा गोलम उसे बिल्कुल भी हिला भी नहीं पा रहा है, बिल्कुल भी नहीं। अब देखते हैं क्या होता है, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है क्या होने वाला है। वो गोलम बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुका है। ये क्या, एक ही बार में मतलब फूक से ही उड़ा दिया। इस गोलम में कुछ ज़्यादा ही ताकत है। अब मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा और मेरे पास घर में भी बहुत सारा डॉलर्स पड़ा है, तो मेरे दिमाग में खतरनाक सा आइडिया फिर से आया है, क्यों ना हम लोग उस गोलम से भी, मतलब उस कैश से ही, उस डॉलर से भी हम लोग गोलम को खरीद सकें। तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा क्योंकि उस गोलम को मारने के बाद उसका सारा डायमंड ब्लॉक और डायमंड हमारा हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपने चेस्ट को चेक करेंगे। बेड को हटा दिया क्योंकि मैं अपने कैश को सेफली तरीके से रखता हूँ और मुझे डॉलर्स मिल चुका है और इस मनी को ले जाकर हम लोग वहीं जाएंगे जहां पर वो कैरेक्टर है जो गोलम बेचता है। ऑल राइट गाइस, फटाफट से चलते हैं क्योंकि अब हमें चाहिए सिक्सटी फोर डॉलर्स का गोलम। हम लोग यहाँ आ चुके हैं मैं इसे फटाफट से दे देता हूँ, इसका प्राइस कितना है ये ले लेता हूँ फटाफट से, सिक्सटी फोर डॉलर्स का। तो मैंने इसे दे दिया सिक्सटी फोर डॉलर्स और ये मान गया है। फटाफट से इसे एक्टिवेट करते हैं, लीवर को प्रेस कर दिया और ये एक्टिवेट हो चुका है। अब मैं इसे वहीं लेकर जाऊंगा जहां वो गोलम है, क्योंकि उस गोलम को मारना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और मुझे उम्मीद है ये गोलम को उससे ज़्यादा ताकतवर है, क्योंकि ये जाइंट साइज का है, उस गोलम से कुछ ज़्यादा ही जाइंट है। ओके, अब देखते हैं क्या होता है। और अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं करा है, लाइक कर लो, सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब कर लो। Okay man, alright guys, हम लोग यहाँ आ चुके हैं। अब देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये क्या, ये गोलम तो खुद को डबल बना लिया है, इसने खुद का डबल रोल बना लिया और दोनों में सेम ताकत है। कुछ तो गड़बड़ है। अब मुझे लगता है हमारा गोलम पीट सकता है और दोनों मिलकर हमारे गोलम पर प्रहार कर रहा है और हमारे गोलम को किल कर भी दिया। और इस बार भी हम लोग हार चुके हैं। अब मुझे समझ में ये नहीं आ रहा है कि मैं इसे हराऊंगा कैसे, क्योंकि उस गोलम को ख़रीदने के लिए मेरे पास टेन थाउजेंड डॉलर्स नहीं है और यहाँ पर कोई बैंक भी नहीं है कि हम लोग यहाँ पे रॉबरी कर सके। वो इससे अगले वाले विलेज में है और वहाँ जाने में पता नहीं कितने दिन लग सकता है, इसीलिए मुझे कुछ तो सोचना ही पड़ेगा। अगर हम लोग यहाँ किसी विलेजर के घर में चोरी कर सके तो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को मज़ा आएगा। लेकिन ये क्या, गलती से मैं नीचे गिर गया हूँ और इस एरिया के बारे में मुझ भी मतलब मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है, कुछ ज़्यादा ही हम लोग नीचे गिर चुके हैं। ऑल राइट, यहाँ पे दो दो चेस्ट है लेकिन लॉक लगा है, मुझे चाबी चाहिए इसे ओपन करने के लिए। ऑल राइट, यहाँ पे स्केलेटोन भी है और चाबी भी है। मुझे लगता है कि ये दोनों बॉक्स लेके जा रहा होगा और इसके अंदर गिर कर यहीं फंस के रह गया होगा। ओपन कर लिया मैंने। ऑल राइट, ओपन करते इसे फटाफट देखते हैं इसके अंदर क्या है। ओके, इसके अंदर बहुत सारा डॉलर्स है। ये हमारा बहुत ही ज़्यादा लक अच्छा हुआ कि हमें आराम से टेन थाउजेंड डॉलर्स मिल गया है। अब उस गोलम को हम लोग खरीद पाएंगे आसानी से, क्योंकि अब मेरे पास बहुत सारा मनी हो चुका है। तो चलो फटाफट से वहीं चलते हैं जहां पर वो कैरेक्टर है और उसे हम लोग डॉलर्स देकर उसका गोलम ले लेंगे। और इस बार मुझे पूरा यकीन है, इस बार बहुत ही ज़्यादा जाइंट साइज का हमारा गोलम होगा और हमारे गोलम को हराना उस गोलम के लिए इम्पॉसिबल होगा। ऑल राइट गाइस, अब मैं इसे क्या करता हूँ, टेन थाउजेंड डॉलर्स मैं इसे पे कर देता हूँ फटाफट से। मेरे पास जितना भी है मैं इसे देता हूँ। वैसे मेरे पास काफ़ी ज़्यादा था तो मैंने इसे दे दिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, फटाफट से लीवर को प्रेस करेंगे, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लीवर को प्रेस कर दिया। अब हमारे सामने तैयार है एक जाइंट साइज का गोलम। यह हमारा गोलम है और ये हमारी हेल्प करेगा। तो चलो हम लोग इसे अपने साथ लेकर चलते हैं जहाँ पर वो दो गोलम है, उसे आज हम लोग पूरी तरीके से किल करके ही मानेंगे, चाहे जो भी हो जाए। ओके, ये मेरे पास आ रहा है, यानी मेरे पीछे पीछे आ चुका है। मैंने इसे बता दिया है कि सामने दोनों गोलम को किल करना है। एक तो गया और ये दूसरे का भी काम तमाम कर दिया। अब इसका सारा डायमंड मेरा हो चुका है और साथ में डायमंड ब्लॉक भी। हमारे इस गोलम ने कमाल कर दिया, पैसे खर्च हुए लेकिन इस गोलम ने बहुत ही ज़्यादा कमाल कर दिया। तो चलो अब चलते हैं सोने के लिए, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। ऑलराइट गाइस, और आज हमारा होने वाला अगला दिन और आज भी हम लोग कोशिश करेंगे कोई नए चैलेंज को फेस करने के लिए। ऑलराइट, मुझे मेरे सामने एक साइन बोर्ड दिखा है, देख लेते फटाफट से क्या सीन है, यहाँ पे क्या लिखा है, कुछ तो लिखा ही होगा। ऑल राइट, अगर हमने इस गोलम को डिफीट कर दिया तो मुझे मिलेगा वन मिलियन डॉलर। यहाँ पे साफ साफ साइन बोर्ड पे लिखा है। तो मेरे दिमाग में खतरनाक सा आइडिया आ चुका है, क्यों ना हम लोग यहाँ पर इस गोलम को डिफीट करें। और मुझे मेरे पास दोबारा से मौका आ चुका है उससे दस गुना ज़्यादा कमाने का, यानी वन मिलियन डॉलर। तो हम लोग आ चुके हैं अपने घर में और मेरे पास चेस्ट में यहाँ पर पड़ा हुआ है पंपकिन, साथ में यहाँ पर आयरन का ब्लॉक पड़ा हुआ है। इसे हम लोग क्या करेंगे, इसे एक गोलम तैयार करते हैं। यहाँ मैं लगा देता हूँ अच्छी तरीके से। ऑल राइट, मैंने एक स्मॉल साइज का गोलम बना लिया है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ऐसे ही फाइट करवाएंगे। इससे क्या होगा, सामने वाले गोलम के पास कितना ताकत है इसका अंदाज़ा हमें लग जाएगा। ऑल राइट गाइस, ये क्या, हमारा गोलम तो टिका ही नहीं, एक ही बार में उस गोलम ने फिनिश कर दिया। इसका मतलब ये गोलम ताकतवर है, इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर से एक अगला स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, आयरन ब्लॉक ले लेते हैं और साथ में हेड के लिए हम लोग पंपकिन ले लेंगे। ऑल राइट, यहाँ पे मैंने ले लिया है। अब मेरे पास लास्ट यानी कि इसके बाद सिर्फ एक ही बचा है जाइंट गोलम बनाने के लिए। पहले इस मीडियम साइज के गोलम को भिड़वाते हैं। ऑल राइट, देखते हैं क्या होता है। और हमारा गोलम बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन इसके हैंड है ही नहीं। लेकिन हम लोग दो ब्लॉक में इतना ही गोलम बना सकते हैं। तो चलो वहीं पर चलते हैं जहां पर वो गोलम है। इसे डिफीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और मैं इसे डिफीट करके ही रहूँगा। ऑल राइट, मैंने इसे बोल, ये क्या, ये गोलम भी बिल्कुल नहीं टिका। अब मेरे पास सबसे लास्ट ऑप्शन बचा है। अब मेरे पास से तीन चार ब्लॉक बचा आयरन का और साथ में सिर्फ एक ही पंपकिन बचा है। इसका मतलब हम लोग अब सिर्फ एक ही गोलम को स्पॉन करा सकते हैं और ये हमारे लिए सबसे लास्ट मौका है। ऑल राइट, यहाँ पे चार ब्लॉक आयरन का है और एक पंपकिन का हेड है। तो हम लोग यहाँ पे फटाफट से क्या करते हैं, यहाँ पे बना लेते हैं फटाफट से, कुछ इस तरीके से हम लोग बना लेंगे और यहाँ पे हेड लगा देते हैं। हेड लगा दिया, अब देखते हैं क्या होता है। और यहाँ पर फाइनली हमने आयरन गोलम बना लिया है। I hope ये उस गोलम को मार सके। अगर इसने भी उसे नहीं मार पाया तो मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा, क्योंकि किसी ना किसी तरीके से मुझे उसे किल करना ही होगा, तभी मुझे मिलेगा वन मिलियन डॉलर। ये क्या, हमारा ये गोलम तो डर के भाग गया। अब हम लोग क्या करेंगे मैन, ये गोलम तो उसे स्मॉल साइज के गोलम से भी ज़्यादा डरपोक निकला। मुझे कुछ तो करना पड़ेगा, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। हम लोग एक काम करते हैं, हमारा एक फ्रेंड है, साइंटिस्ट फ्रेंड है, वो रहा मेरे सामने घर, हम लोग इसकी हेल्प ले सकते हैं। क्या पता ये मेरी मदद कर दे। अगर ये मेरी मदद कर देगा तो काफ़ी ज़्यादा सही होगा, हमें वन मिलियन डॉलर मिल जाएगा। तो मैंने गेट को नॉक किया, हमारा फ्रेंड साइंटिस्ट आ चुका है और मैं इसे सारी बात बता देता हूँ। मैंने इसे बता दिया और ये मेरी मदद करने के लिए तैयार हो जा, हो गया है।
चलते फटाफट से इसके पीछे पीछे बेसमेंट में, ये गया नीचे बेसमेंट में, हम लोग भी चलेंगे बेसमेंट में। ऑल राइट गाइस, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं बेसमेंट में और यहाँ पे गोलम पहले से स्ट्रक्चर बना हुआ है, सिर्फ मुझे लीवर को प्रेस करना है और हमारे सामने बन जाएगा एक जाइंट साइज का गोलम। और इसने कहा है यह सारे गोलम को हरा सकता है। ऑल राइट, यहाँ पर हमने तैयार कर लिया अपना गोलम। अब इसे लेकर जाएंगे फटाफट से वहीं पर जहाँ पर वो विलेजर है। उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है। और ये मेरे पीछे पीछे आ रहा है, आने देते आने देते हैं। अब मैं इसे वहीं लेकर जाऊंगा क्योंकि उसे हरा कर हमें चाहिए वन मिलियन डॉलर। अब वो गोलम हारने वाला है, मतलब पूरी तरीके से डर में वो गोलम होगा। ओके, मैंने इस गोलम को ला दिया, उससे जाइंट है और एक ही बार में पूरी तरीके से क्लियर कर दिया। और यहाँ पर बहुत सारा मनी है तो मैं सारा मनी कलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना। आप लोग फटाफट से वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे ज़रूर से सेट कर।